नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूं मैं हमारे चैनल ओली गृरीन में आज मैं लेकर आया हूं परिवरन प्रदूशन के परिवरतन एंव उनके प्रभावों पर संभावित प्रशनों तर एक सीरीज इसमें कुल 21 प्रशन है जो आपके इस विशे की समझ को विक्सित कर दें इसके बाद में आप देखेंगे कि प्रशनों के प्रशनों को आप अपनी समझ बूज के अधार पर भी हल कर सकते हैं इसमें मैंने आर्प्यसी तता अन्य प्रशनों से पूछे गए प्रशनों का भी समविश किया है समय नहीं गवाते हुए चलते हैं हम प्रशनों पर पहल प्रशन निम्न में से कौन से ऐवांचीत पदार्थ हैं जो वायू में मिल जाने के जाने पर वायू प्रदूशन होता है जिनके वायू में मिल जाने पर वायू प्रदूशन होता है कौन से हैं options में से देखेंगे हम इनमे ठोस भी हो सकता है, गैस भी हो सकता है, तरल, ध्वनी या विकर्ण सभी हो सकते हैं, तो option there इसका सही answer होगा Question number 2, भानों में petrol दाता, डिजल में प्रियुक्त होने वाला तत्तु, जो वाई-उ प्रदूशन द्वारा माना स्वास्त को हानी पहुंचता है कौन सा है जो petrol के साथ, petrol के साथ, mercury, lead, zinc, या magnesium, हमने पढ़ाता है, petrol के साथ में lead होता है, lead free petrol होता है और lead mixed petrol होता है, तो इसके अंदर सी सा एसा तत्त है, lead एसा तत्त है, जो इसके साथ, mix हो जाता है, और यह हमारे स्वास्त को आनी पहुंचता है कैसे किड्नी लिवर को डेमेज कर सकता है बच्चों को मान से विकार होता है इससे लेड से यह विशाला तत्व है जल प्रदूशन भी करता है और वायू प्रदूशन भी करता है निम्न में से दृत्यक प्रदूशक है कॉस्चन नमर तीन दृत्यक प्रदूशक हमें जानना ह दो प्रदूशक होते हैं प्रात्मिक प्रदूशक और देत्यक प्रदूशक यह वाई प्रदूशन के समंद्ध में बुछ आगे है अब आप्शन A कारबन मोनो-कसओड बै कारबन डायोकसओड से वाश्पशील कारबनिक योगिक दैप परोक्सी एसेटिल नाइट्रेट मतल यह सीधा है सीधी गैस है मतलब प्रात्मिक प्रदुशक है यह तो सीधा उत्पन होने वाली गैस है तो यह क्या होगे प्रात्मिक प्रदुशक होगे यह जो साइकलिक होते हैं जो वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं उनका बोलते हैं जैसे बेंजीन है टॉलोइन है यह सबी क्या है वाश्च्छिल कार्बनिक योगिक होते हैं इसके बाद में ये भी क्या है कि डिरेक्ट ही निकलते हैं डिरेक्ट प्रात्मिक प्रदुशक ही होते हैं ये प्रात्मिक प्रदुशकों से मिलके नहीं बने वे तो प्रात्मिक प्रदुशकों से मिलके बनावा जो उप्षिन है औप्षिन दै जो है परोक्सी एसितिल नाइट्रेट इसके अंदर क्या है इसमें हाइट्रोकर्बंस और ओजोन का इसके अंदर क्या हो जाता है मिक्स होने पर उस पर यूवी रेज गिरने पर ही ये बनता है लिट्यक जानते हैं नैट्रोजन कितना है अटतर प्रतिशत है तो यह सही है इसमें कार्बन डायोकसाइड बहुत ही कम है ओजोन बहुत ही कम है ऑक्सिजन 21 परसेंट है तो टोटल कितना बना दिया अटतर और 21 बना दिया निन्याड में तो इसके अंदर option क्या हो जाएगा ए और डी तो ए और डी है चौत है option के अंदर तो हम इसका चुनाओ करेंगे अब देखते हम next question निम्न में से कौन सी गैस मनअ उरक्ते में उपस्थित हीमोगलोबीन से क्रिया कर उसकी मृतिव का करण्न मनती है क्रिया करेंगेgreat कर ला बना देती है जमा देती है तिम्हें चीक्र में सीगडिवी जलाना मतलब यह कार्बन मनो रोख्साइब बनाता है और इस से वेक्ति की मिरती होती है option by इसका सही answer question नमर चे निवन में से कौन सी गैस इंदन के अपून धहन के करण बनती है इंदन का एपून धहन हो जाना मतलब उसको oxygen नहीं मिलना इंदन को तो फिर क्या होता है अपून धहन होता है तो उसके करण बनने वाली गैस जो होती है वो carbon mon monoxide होती है उपर वाला जो फांचों कोशन है फिर हीमोगलोबीन से वह करिया करती है तो इसमें option बैज इसका सही answer है निवन में से cancer जनित प्रदुशक है question number seven cancer जनित मतलब cancer को generate करता है carbon monoxide carbon dioxide यह बैंजीव यह chlorofluorocarbon है इसके अंदर इसके अंदर क्या है यह सबी जो है इसके अंदर बैंजीन जो है वह क्या है कि VOC यानी volatile organic compound वाश्पशील carbonic compound है carbonic yogic है यह कौन से होते हैं बैंजीन होते हैं टॉलोइन होते हैं जो को साइकलिक और में होते हैं यह क्या करते हैं कैंसर वायो में मैं में का यली को ईकशाइड की प्रतिशत मात्र है अभी हमने देखा था nitrogen की कितनी है 80% फिर oxygen की कितनी है 21% 99% तो यही हो गए इसके बाद में बचा क्या इसके बाद में यह है कि carbon dioxide की जो परतिशद मात्रा वो एक से बहुत ही कम होगी 0.04 के बराबर हो दिये carbon dioxide की मात्रा तो option 4 इसका सही answer हो गया एक से कम स्मॉग बनने का मुख्य कारण निम्न में से कौन से प्रदूशक है स्मॉग किस-किस से मिलकर बनता है हम देखते हैं पहला दे रखा है सल्फर डायोकसाइड और दूसरा है पैन यानि परोक्सिल एसिटिल नैटरेट अभी बताया था हाइड्रोकारबन और ओजोन का मिल जान प्रदूशक बनाती है पैन जैसे तो इसके अंदर क्या हो जाएंगे उप्रोक्त सभी कारक इसके अंदर शामिल होगा है ठीक है अब हम पढ़ेंगे ग्यारवक प्रशन लंदन धूम कोहसा या लंदन स्मोग किस वर्ष में देखा गया लंदन के अंदर एक बार क्या होगा कि बहुत ही ज़्यादा स्मोग हो गया 5-9 दिसंबर इन वर्षों में से कौन सा वर्ष इसमें है 5-9 दिसंबर की वो तारिक थी और 1750 इसमें 1952, 1972 या 2000 इसके अंदर है तो ये और प्रशन है इसके अंदर 1952 इसका सही आंसर है लंदन स्मोग 5-9 दिसंबर 1952 को देखा गया थ यह RPSC के सब इंस्पेक्टर की परिक्षा में पूछा गया प्रशन है अमली वर्षा के लिए निम्न में से कौन से कारक उतर दा ही है हम देखेंगे अमली वर्षा के लिए कौन कौन से हैं पहला दे रहे है सलफर डाय ऑक्साइड फिर नाइट्रोजन के ऑक्साइड से दे एक है सलफर डाय तो अमली वर्षा कैसे होती है सुलफर के लिए उक्साइडब देखेंगे ऑफ्शन में कि वल एक, एक वल दो एक अटो — दोनों —난 व्परोप में से कोई नहीं हम देखेंगे सलफर के ऑक्साइड क्वाल आ थे ऐसी ऑ-पूर्स वच्छा व्मले वर्र्षा अपकषा कराता है। नाइट्रोजन की ऑक्साइड क्या बनाते हैं एक्छे नौ3 यानि नाइट्र क्या कराता है। अमलिवर्षा कराता है। तो इसमें क्या हो गएğu कौन से कारक उतरता ही हैं। दोनओं की कारक उतरता ही है। इसमें से औपिशन हो गया। Option C, नियुन मेंसे अमलिय वर्षा के प्रभाव नहीं है, अमलिय वर्षा के प्रभाव नहीं है, प्रभाव कौन से हैं, देख लेते हैं, ताज मेहल का पीला पड़ना, ये प्रभाव है, बिल्कुल है, धातों का संशारन होना, जंग लगना मतलब, अमलिय वर्षा करवाती है जंग कर बाती है बिल्कुल जंग लगती है इससे तीन दमा हो जाना वेक्टिव में स्वास्त की प्रब्लम हो जाना अमली वर्षा के कारण होता है हाँ होता है ऐसा होता है तो ये तीनों ही इसके प्रभाव में शामिल है तो केवल एक केवल तीन दो या तीन इसमें पूछा क प्रभाव नहीं है तो उप्रोक्त में से कोई नहीं इसका आंसर होगा कौन सांसर होगा दे उप्रोक्त में से कोई नहीं सभी के सभी इसके प्रभाव है अगला प्रशन देखें और उज्ऑन परत पाई जाती ओजोन परत कहा पाई जाती है शोप समताफ मंडल आयन मंडल या बहीं मंदल में तो हमने देखा था और और présent कहा पाई जाती है समताफ मंडल या नि यान इस स्रायव में so हैं यूव रेज को यूव रीयो से हमें सो प्रोटेक्ट करती है यूव रस को घातक को रोकती है चार या Florine है, Methane है या फिर Chlorine है, तो चारों में से कौन सा है, इसके अंदर हमने देखा था है, ओजोन परत को शतिय पूर साने वाला तत तो कौन सा है, CFC, CFC जो होता है, Chloro Fluorocarbon जो हमारे प्रशीतिक यानि Refugerators में AC केंदर यूज़ होता है, या फिर Aerosolts केंदर यूज़ होता है, Spray के अंदर body spray के अदर use होता है तो इसके लदर क्या है कि Chlorine में कलोर फलोर करवन में Chlorine ही है उजो क्या करता है ओजोन को तोड़ता है कौन सी स्टेटोस YOUर सम्ताप मंडल इसThe बदलेगा oxygen में बदल देगा ओधरी को तोड़ कर क्या कर देगा ओटु में बदल देगा तो इसके कारण नहीं रहाएगी जोटी हो जाएगी यह जोन पतली हो जाएगी जोन शिद्र बन जाएगा तो जोन परत को श्रती पहुंचाने वाले कारकों में कौन-कौन से समयलित है देखना हैं, पहला है, केवल CFC और HCFC, मतलब क्लोरोफ़ोस्अर और हाइट्रोफ़ोस्अर्वरोकार्बन, फिर हमने बात की थी ख्लोरो फ्लोरो कार्बन में क्लोरो है है एसी एफसी में भी क्लोरो है क्लोरीन तो कुद है ऐसा तो विबिन एरोसोल्स ये सभी के सभी क्या है वो जोन परत को हानी पहुचाते तो इसलिए option क्या हो गया option दै हो गया इसका answer ठीक है कुश्चन नमर 15 ओजोन परत का शरण अधिक कहा हुआ है तो सबसे पहले बात करते हैं ओजोन परत जो है उसकी मोटाई गटी है पतली हो गई है तो उसको क्या बोला गया ओजोन चिद्र बोला गया कहां कहां पर हुए इनका संद्रन कहा होता है ओज और शरक्षट को यहां पर क्या है अंटर्क्टिक दक्षिन?!" धुरू यह वालाय और उत्री धुरू यहवाला तो यहां पर क्या हो जाएगा ऊजोन का संद्रन होगा तो यहांपर दोनों जगे क्या होगे ऊजोन की म świat्रा कम गठ गई है परत पतली हो गई है तो गोन mixed से कौन सा है option आर्क्टिक भी देरता है और भूमेद ही रेका तो इसका option नहीं है पर अर्कटिक और इसका कौन सा होगा देखे यह इस तल अवरुद पाट है उत्री गोलाड इसके करण क्या हो गया है यहां पर बरफ थोड़ी अपेक शकरत कम होती है जबकि अंटार्क्टिका पूरा बरफ से ढखावा है तो यहां पर बरफ जादा है तो यहां पर सूर्य की किरने भी पड़ती है ओजोन पर का शरण यहां पर अधिक होता है यहां पर थंड़ा भी यह और सूर्य की सीधी के नहें बरफ से टकरा कर प्रवर्तीत होने के कहा बहुत सचे कारण जिनके कमा ईक मिया कुदा करिब के कि अपक्षकरत अधिक शरण यह तो य्दोर्टिक एंड़ already हैं तक फुर्वा ऊबर तो यहां पर यह 0.01 mm के एक्वल होती है डाप से निकाई ठीक है दोस्तों डाप से निकाई से ओजोन परत के मटाई को मौपा जाता है क्वेश्चन अबर 17 ओजोन परत के संड्रक्षन हेतू लाया गया क्या लाया गया कौन सा प्रोटोकॉल है कौन सा समझोता ऐसा ऑप्शन एक है आपके क प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल प्रृचि समेस λ赤 प्रित्री समिलन तो इसके ऌदर जोन परत का संडेक्ष्ण लाने के लिए क्या क्या गया मौंट्रियल प्रोटोकॉल लाया गया ठीक है करनड़ा के अंदर मॉंट्रियल में वहाँ पर एक समयलन हुआ था वहाँ पर ऐसा प्रोटोकॉल लाया गया कि सभी क्या करेंगे CFC को एक निश्चित समय में अपने अपने देशों के अंदर इसका इसको हटा देंगे इसको बाहर कर देंगे तो रेफ्रिजरेटर्स के अंदर एसी के अंदर देरे देरे CFC जाने लगी तो इस प्रोटोकॉल के अंदर ऐसा हुआ प्रोटोकॉल क्या होता है एक ऐसी संधी होती है जिस पर सभी को बात दियकारी रूप से वो डिसिजन लेना पड़ता है निश्चित तोर पर इस CFC को कम क करना ही पड़ेगा जबकि समझोता में ऐसा नहीं होता जैसे परिश समझोता है तो अपने देश अपनी समथ्य अनुसार कारिय करते हैं क्वेश्चन नमर 18 बात करते हैं उप्रोक्त में से उचित विकल्प का चुनाव कीजिए कौन सा उचित विकल्प है ग्लोबल वार्मि cotton chloride carbon monoxide और मिथन अब इसके अंदर देखिये carbon monoxide carbon monoxide है क्या हमने तो कहीम नहीं पड़ा कि carbon monoxide क्या कर दिए इसको आनीं पहचाती है ग्लोबल वार्मिंगली जिम्पर है तो इन के अंदर ऑप्शन सी जो है वो राइट अंसर कार्बन मोनोकसाइड भी होगा मिथेन भी होगी और जलवाश भी होगी इसके अंदर शामिल ठीक है 19 वां देखेंगे प्रशन किस गैस की वैश्पिक टापन में भागिदारी सारवधिक है ग्लोबल वार्मिंग में कौन सी गैस है जिसकी वागिदारी सारवधिक है मीथेन है ग्लोबल वार्मिंग गैस आपक्साइड वी ग्लोबल वर्मिंग है है जलवाश भी है है व्याजर्फ्छन करती है और शरम करती घृए तो पर बाद में तापन बढ़ता है इससे तो कार्बंड है्षाइड इसके अंदर ऐसी जादा है 60% इसकी भागेदारी हैं क्यों हुआ ऐसा और दियोगी करांती के बाद में उद्योगों के बाद में और कोईले के कोईला जलाने के कारण या उद्योगों में कोईले के खपत के कारण क्या हुआ कार्मन डाय ऑक्साइड की अधिक मात्रा बढ़ गई प्रतिव पर इस कारण के वह वैश्विक अपन वह ग्लोबल वार्मिंग हुई तो सबसे ज्यादा आज तक के बड़ीवी गैस क्या हैं 60% कार्मन डाय ऑक्साइड है फिर मिथेन का नंबर आता है परन्तु मिथेन कार्मन डाय ऑक्साइड से घातक है क्योंकि इसका एक अनू 100 वर्षों तक बना रहता है क्योंटो प्रोटोकॉल का समद्ध किसे है जानेंगे क्योंटो प्रोटोकॉल अभी हमने बात की थी क्योंटो प्रोटोकॉल देखा था हमने मौंट्रियव प्रोटोकॉल के क्योंटो प्रोटोकॉल भी आया था ओजॉन परत का शरण तो कौन बताता है मौ कार्बन के उत्सरजन को कम करना देशों पर बाध्यकारी फैसला लागो किया गया है तो यह है तो प्रोटकॉल भूमंड लियतापन के समद्ध में तो ऑप्शन बैया इसका सही जवाब है कॉस्चन 21 में से भूमंड लियतापन से समद्धित नहीं है अब देखेंगे कौन सा प्रोटोकॉल है यह समझता है वूमंड लियतापन से समद्धित नहीं है तो क्योटो तो हमने देख लिया पिसले कोश्चन में बिल्कुल सही है पैरिस समझता है यह 2015 के अंदर आया था पैरिस समझता है इसमें भी क्या किया है देशों को बोला गया है कि आप उन्हें समर् करें मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल यह हमने देखा दा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किसका था ओजोन का था ओजोन परत के शरण का था ओजोन परत अवक्षय को रोकना कम करना संद्रक्षन का यून एफसी सी यूनाइटेड डेशन फ्रेमवर्क और फ्रेमवर्क कंवेंशन on climate change ये climate change का है तो ये भी movement लियतापन से समधित है तो इसके अंदर Montreal Protocol ऐसा है जो movement लियतापन से समधित नहीं है तो इसलिए answer क्या हो गया सह हो गया तो friends ये थे 21 अती महतोपुन प्रशन उत्तर इनके उत्तरों की PDF में आपको सब्सक्रिप्शन बॉक्स में अविलेबल करवा दूँगा आप इन वीडियोज को ध्यान पूरवक देखें इन कोश्चनों को समझें इसे के अधार पर आप भूत सारे प्रशन अपनी सूजबुज के अधार पर हल कर पाएंगे ये मेरा एनवायरमेंट और इकोलोजी के वीडियोज जो हैं वो सारे के सारे प्लेलिस्ट के अंदर उपलब्ध हैं इसकी एक आकरी प्रशन अतर सीरीज मैं और लेकर आऊंगा धन्यवाद दोस्तों ये थी हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न बूले सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों THANK YOU ALL ALL THE BELT दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न बूले और लेटेस्ट अप्डेट पाने के लिए बेल आइकन का पतन दवाएं